बच्चों, इस वीडियो में हम लोग कौन सा क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं? तो यहाँ पर हम लोग सॉल्व करने वाले हैं लेसन नंबर नाइन का प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर टू, ठीक है? ये कहाँ पर है? तो ये है आपकी टेक्स्ट बुक में पेज नंबर 319 पर। तो चलिए सब लोग अपनी टेक्स्ट बुक ओपन कर लीजिए और आ जाइए पेज नंबर 319 पर, ठीक है? तो देखिए बच्चों, इसमें क्या लिखा हुआ है कि prepare profit and loss account of Sanjay brothers for the year ended thirty first March two thousand eighteen, ठीक है? फ्रॉम द फॉलोइंग बैलेंसेस जैसे कि यहाँ पर कुछ बैलेंसेस दिए गए हैं तो हमें क्या करना है, यहाँ पे जो भी बैलेंसेस दिए गए हैं उनकी मदद से हमें प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाना है, ठीक है? तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे बच्चों, फॉर्मेट बना लेंगे। तो देखो हमने क्या लिखा, in the books of Sanjay brothers, फिर उसके बाद profit and loss account for the year ended thirty first March two thousand, यहाँ पे आ जाएगा एटीन, ठीक है? यस 2018 बाकी तो फॉर्मेट आप जानते ही हैं, ये साइड होता है डेबिट और ये साइड क्या होता है, क्रेडिट होता है। फिर उसके बाद particulars amount amount, particulars amount amount, ठीक है। और प्रॉफिट एंड लॉस में हम लोग क्या क्या रिकॉर्ड करते हैं, पहले आप इसको थोड़ा सा समझ लीजिए। तो देखिए मैंने आपको बताया था ना कि प्रॉफिट एंड लॉस में हम लोग जो हमारे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस और इनडायरेक्ट इनकम होते हैं उनको हम रिकॉर्ड करते हैं, यानी कि जो हमारा प्रोडक्शन से रिलेटेड नहीं होता है, ऑफिस से रिलेटेड होता है, इसे हम रिकॉर्ड करते हैं कहाँ पर, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर, ठीक है, यस। और इसके डेबिट साइड में क्या रिकॉर्ड किया जाता है, तो जो भी हमारे एक्सपेंसेस होते हैं वो सभी आते हैं डेबिट में, और जो क्रेडिट मतलब क्रेडिट में क्या आते हैं बच्चों, जो भी हमारे इनकम्स होते हैं वो आते हैं क्रेडिट में, ठीक है, याद रहेगा। चलो अब एक एक करके हम लोग देखते जाते हैं और इधर लिखते जाते हैं। तो सबसे ऊपर क्या है बच्चों, बैंक चार्जेस। तो आप जरा सोच करके बताओ, सोच के देखो, बैंक चार्जेस क्या होता है, ये एक्सपेंस होता है और ये प्रोडक्शन से रिलेटेड भी नहीं है, यानी कि ये कहाँ पर जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में, ठीक है। तो लिख दिया जाए, चलिए फिर लिख देते हैं, इसका अमाउंट देख लीजिए कितना है, बाईस हजार। तो यहाँ पे हम लिखेंगे बच्चों टू बैंक चार्जेस। चाहो तो मेरे साथ साथ आप लोग कर सकते हो, बाकी आपकी मर्जी, करोगे तो आपकी ही प्रैक्टिस होएगी, ठीक है। यस, बाईस हजार। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्या है, इंटरेस्ट। तो देखो वहां पर मतलब जैसे देखो मैंने आपको इंटरेस्ट के बारे में मतलब दो बातें बताई थी कि एक तो इंटरेस्ट ऐसा भी हो सकता है जो हमने दिया हो और दूसरा इंटरेस्ट ऐसा भी हो सकता है जो हमें रिसीव्ड हुआ हो, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो इंटरेस्ट दिया गया है ये गिवन वाला है या फिर रिसीव्ड वाला है, ये आपको कैसे समझ में आएगा। तो देखो वहां पर ब्रैकेट में उन्होंने क्या लिखा है बच्चों, क्रेडिट लिखा है, यानी ये आपका क्या है, क्रेडिट साइड में है। जैसे ट्रायल बैलेंस होता है ना, तो एक डेबिट साइड होता है, दूसरा क्रेडिट साइड होता है, तो ये किसमें है, क्रेडिट साइड में है। इसका मतलब आप समझ रहे हो, ये जो इंटरेस्ट है ना बच्चों, ये इंटरेस्ट हमें मिला है, ये हमने दिया नहीं है, ठीक है। सिंपल सी बात है। देखो वहां पे ब्रैकेट में उन्होंने क्या लिखा है, क्रेडिट, यानी ये इंटरेस्ट आपको रिसीव हुआ है, ठीक है। अगर ये ब्रैकेट में कुछ नहीं होता तो फिर हम उसको डेबिट कंसिडर करके ये एक्सपेंस वाले कॉलम में मतलब ये इस साइड ला करके लिख देते, लेकिन वहां पे उन्होंने अच्छे से पूरा ब्रैकेट के अंदर लिखा है कि वो क्रेडिट अमाउंट है, यानी कि वो हमें रिसीव हुआ है, ठीक है। तो अगर हमें इंटरेस्ट मिलता है तो वो हमारे लिए इनकम होगा या फिर एक्सपेंस होगा, इनकम होगा ना। अगर आपको इंटरेस्ट मिल रहा है तो वो आपका इनकम होगा, और इनकम हुआ तो कहाँ पर जाएगा बच्चों, तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के क्रेडिट साइड में। समझ पाए ना मेरी बातों को। तो चलिए फिर इसको लिख दिया जाए। यहाँ पे हम लिखते हैं बच्चों क्या लिखेंगे? बाय इंटरेस्ट, ठीक है। और जो इसका अमाउंट है ना वो कितना है? सोलह हज़ार इंटरेस्ट। ओके, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ सोलह हज़ार, ठीक, यस। फिर उसके आगे देख लीजिए अगला यहाँ पे क्या है? सन्ड्री एक्सपेंसेस, तो ये कहाँ पर जाएगा? ये जाएगा हमारा डेबिट साइड में, ठीक है। चलो, क्यों? क्योंकि ये तो एक्सपेंस है ना, इसके लिए। देखो हर एक का रीज़न मैं आपको बताते जाती हूँ और आप लोग सुनते भी जाओ, ठीक है। ऐसा नहीं कि बस देखोगे, सुनो भी मेरी बातों को मैं क्या क्या बता रही हूँ, ठीक है। सन्ड्री एक्सपेंसेस कितना है? बयालीस हज़ार, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं बच्चों फोर्टी टू थाउजेंड, ठीक। नेक्स्ट देख लीजिए अगला यहाँ पे क्या है? इंश्योरेंस, तो ये भी आपका डेबिट, मतलब डेबिट अमाउंट ही है। ये कहाँ पे जाएगा? इंश्योरेंस अगर हमने करवाया तो वो हमारा एक्सपेंस है ना, तो इसीलिए ये कहाँ पे जाएगा बच्चों? डेबिट साइड में, ठीक है। इसका अमाउंट देख लीजिए पैंतीस हज़ार, तो हम इधर क्या लिखेंगे? टू इंश्योरेंस। चलो आगे चलते हैं, अगला यहाँ पर देख लीजिएगा क्या है? सैलरीज। तो सैलरीज अगर आप दे रहे हो अपने एम्प्लॉयज़ को, है ना, तो वो भी आपका क्या है? एक्सपेंस है, और ये किससे रिलेटेड है? ऑफिस से रिलेटेड है, ठीक है। मतलब देखो सैलरी हम किसको देते हैं? अच्छा वेजेस और सैलरी के बारे में आप लोगों को एक बात बता देती हूँ, सुनो ध्यान से। वेजेस एंड सैलरीज, ठीक है। तो सैलरी हम किसको देते हैं स्टूडेंट्स? जैसे जो हम मंथली बेसिस पे देते हैं ना, मतलब जो हमारे एम्प्लॉय होते हैं, मैनेजर वगैरह जो भी हमारे ऑफिस के अंदर काम करते हैं, ठीक है, उनको हम क्या देते हैं? सैलरी। और ये वेजेस हम किनको देते हैं? तो जो हमारी फैक्ट्री में वर्कर्स लोग काम कर रहे हैं ना, यानी जिनका मतलब जिनको हम रोज का रोज ये पैसा देते हैं, ठीक है, एक एक दिन का जोड़ के, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? वेजेस। यानी आप ऐसे समझिए कि जो वर्कर्स को दिया जाता है उसको हम लोग वेजेस बोलते हैं, और जो एम्प्लॉय होते हैं ऑफिस के अंदर, ठीक है, जिनको महीने पे पैसे दिए जाते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? सैलरी बोलते हैं, ठीक है। तो सैलरी आया मतलब आप समझ जाइएगा कि ये किससे रिलेटेड है, तो ये है ऑफिस से रिलेटेड। और अगर वेजेस आया मतलब प्रोडक्शन से रिलेटेड, ठीक है। तो ये कहाँ पे जाता है? ये ट्रेडिंग अकाउंट में जाता है, और ये कहाँ पे जाता है? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड, ठीक है। चलो देख ले, मतलब इसका जो अमाउंट है वो हम लिख लेते हैं, कितना है? चालीस हज़ार। चलो यहाँ पे लिखते हैं टू सैलरीज फोर्टी थाउजेंड, ठीक है। आगे देख लीजिए अगला यहाँ पर क्या है बच्चों? और रेट्स एंड टैक्सेस कितना? थर्टीन थाउजेंड। तो देखो आपने रेट्स एंड टैक्सेस को पे किया तो ये भी आपका क्या है? एक्सपेंस ही है, इसीलिए ये जाएगा डेबिट में। हम क्या लिखेंगे? टू रेट्स एंड टैक्सेस, तेरह हजार था ना जी, यस, इसके सामने, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए बच्चों क्या है? पोस्टेज। तो पोस्टेज में अगर आपने खर्चा किया तो वो भी आपका एक्सपेंस है, और ये अगेन आपका ये ऑफिस से ही रिलेटेड है, ठीक है। कितना अमाउंट दिया है? आठ हज़ार। तो यहाँ पे हम लिखते हैं टू पोस्टेज, आठ हज़ार, ठीक। आगे देख लीजिए अगला यहाँ पे क्या है बच्चों, एडवर्टाइजमेंट। तो एडवर्टाइजमेंट कहाँ पे जाएगा, ये भी इसी साइड जाएगा क्योंकि ये भी क्या है, एक्सपेंस ही है। तो हम इधर लिखेंगे टू एडवर्टाइजमेंट और इसका अमाउंट लिख लेते हैं, कितना दिया गया है, चालीस हज़ार। ये लीजिए मैंने यहाँ पे लिख दिया बच्चों चालीस हज़ार, ठीक है। देखो आपको एक बात बताती हूँ, जब भी मैं ये लिख रही हूँ ना, आप लोग अपने टेक्स्ट बुक में भी मतलब क्वेश्चन देखते जाओ, ठीक है। ऐसा नहीं कि बस ऐसे बैठ करके देखते जाओगे फिर आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। आप ना क्वेश्चन भी देखो कि एक्चुअल में वो अमाउंट यहाँ पे दिया है कि नहीं, ठीक है। अच्छे से देखते जाइए और फिर इधर पढ़ते जाइए। फिर अगला यहाँ पे क्या है, रेंट पेड। हमने रेंट पे किया यानी कि वो जाएगा डेबिट साइड में। रेंट आप पे कर रहे हो, आपको मिल नहीं रहा, अगर मिलता तो फिर क्रेडिट में हम लिखते हैं, लेकिन ये तो हम दे रहे हैं ना, इसके लिए ये मतलब ये आएगा इस साइड, ठीक है। क्या लिखेंगे बच्चों, टू रेंट पेड, और इसका अमाउंट देख लीजिए कितना दिया है, बत्तीस हज़ार। यहाँ पे हम लिख देंगे बत्तीस हज़ार, ठीक। रुको, फिर उसके बाद यहाँ पे अगला है बैड डेट्स। तो बैड डेट्स कहाँ पे जाता है, अच्छा ये बैड डेट्स होता क्या है, मैं आपको थोड़ा ये इसके बारे में समझा देती हूँ, ठीक है। मैंने आपको बताया नहीं था फॉर्मेट बताते टाइम पे। देखो बच्चों, बैड डेट का मतलब क्या होता है ना, जैसे कि आप लोगों ने सामान बेचा है ऐसे उधारी पे, ठीक है। तो जो आपका मतलब जो आपका ये है डेटर है ना, तो सपोज करो कि हमने उसको सामान बेचा कितने का, दस हज़ार का, ठीक, जिसमें से उसने क्या किया ना, उसने ये नौ हज़ार का मतलब पेमेंट कर दिया है, अभी एक हज़ार बाकी है, ठीक है। तो देखो एक हज़ार से वो हमारा क्या है, डेटर है, है ना। तो कुछ दिनों के बाद हमें पता चला कि ये जो मतलब जो भी पर्सन है, जो भी सामने वाला पर्सन है डेटर, वो क्या हो चुका है, वो पूरा इंसॉल्वेंट हो चुका है, यानी कि वो पूरा कंगाल हो चुका है, मतलब हमको वो पैसा नहीं दे सकता, ठीक है। तो अगर उसके खुद के पास पैसा नहीं है तो वो आपको कैसे देगा, है ना। मतलब इसको आप क्या कंसिडर करोगे कि आपको पैसा नहीं मिलने वाला, तो इसे आप लोग बोलोगे बच्चों बैड डेट। क्या बोलोगे, बैड डेट। यानी अब कोई उम्मीद नहीं है, अभी तक तो उम्मीद थी कि पैसा मिलेगा मिलेगा, लेकिन जब आप लोगों को पता चला कि वो हो चुका है इंसॉल्वेंट, पूरा के पूरा खत्म हो चुका है, कंगाल हो चुका है, तो हमारा पैसा तो ये मिलने वाला नहीं है, है ना। ये हमारा पैसा क्या हो गया, डूब गया, ठीक है। तो जो आपका पैसा डूबा है उसे हम लोग किस नाम से जानते हैं, तो बैड डेट के नाम से जानते हैं, ठीक है। और बैड डेट को कहाँ पे रिकॉर्ड किया जाता है, तो ये साइड में प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में रिकॉर्ड किया जाता है, क्योंकि ये हमारा क्या है, लॉस हो गया ना। अभी तक उम्मीद थी कि ये एक हज़ार रुपये मिल जाएंगे, लेकिन पता चला नहीं मिलेगा, यानी हमारा यहाँ पे नुकसान हो गया, और नुकसान हुआ तो डेबिट में लिखो, ठीक है। क्या लिखेंगे, टू बैड डेट्स, समझ पाए ना। और देखो इसका अमाउंट दिया गया है दस हज़ार, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं बच्चों दस हज़ार, ठीक।
चलिए अगला यहाँ पे देख लीजिएगा, अब इस साइड आ जाइए, उधर के तो सारी चीज़ें खत्म हो गई ना। देखो ग्यारह नंबर पे क्या है, कमीशन, और फिर उन्होंने ब्रैकेट के अंदर क्या लिखा है, क्रेडिट। अब इसका मतलब समझिए, कमीशन भी दो टाइप के होंगे, एक तो आपने दिया हो और दूसरा आपने रिसीव किया हो, ठीक है। तो अगर आप देते ना तो वो डेबिट में होता है, लेकिन यहाँ पर देखो क्या लिखा है उन्होंने, ब्रैकेट में क्या लिखा है, क्रेडिट, यानी कि ये कमीशन हमें मिला है, और जब हमें मिला है तो ये हमारा इनकम होगा, इनकम हुआ तो क्रेडिट में लिखो, सिंपल सी तो बात है। तो चलो फिर यहाँ पे हम लिख देते हैं बाय कमीशन, ठीक है ना। और इसका जो अमाउंट है ना बच्चों, कमीशन, ठीक है, सत्रह हज़ार पाँच सौ, यहाँ पे हम लिख देते हैं सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ठीक। फिर उसके बाद नेक्स्ट है प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी। तो देखो प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी के लिए आपने खर्चा किया, यानी कि ये जाएगा डेबिट साइड में, सही है ना। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे बच्चों, टू प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी, ठीक। और इसका अमाउंट देख लीजिए कितना दिया है, इक्कीस हज़ार, तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे ट्वेंटी वन थाउजेंड, ठीक है। नेक्स्ट वन देख लीजिए क्या है बच्चों, लॉस बाय फायर, यानी कि फायर से मतलब आग लगने की वजह से हमारा नुकसान हो गया, तो ये कहाँ पे जाता है, नुकसान हुआ यानी कि एक्सपेंस, मतलब एक्सपेंस हुआ ना, तो ये जाएगा कहाँ पे, डेबिट साइड में। तो चलिए फिर लिख देते हैं, और इसका अमाउंट है अट्ठारह हज़ार, तो यहाँ पे हम लिखेंगे टू लॉस बाय फायर, ठीक है, यस, कितना, अट्ठारह हज़ार। फिर उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे क्या है बच्चों देखिएगा, डिस्काउंट, और वहाँ पे उन्होंने क्या लिखा है, डेबिट लिखा है। इसका मतलब आप समझ रहे हैं, ये डिस्काउंट हमने, अच्छा डिस्काउंट एक तो हमें मिलता है, मिला तो वो क्रेडिट में जाएगा, और अगर हमने दिया तो वो डेबिट में जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो उन्होंने ब्रैकेट के अंदर क्या लिखा है बच्चों, डेबिट, ठीक है। तो अगर उन्होंने डेबिट में लिखा है इसका मतलब क्या हुआ कि हमने डिस्काउंट दिया है, ठीक है। और देखो उसके नीचे एक और डिस्काउंट है जहां पर ब्रैकेट के अंदर क्या लिखा हुआ है, क्रेडिट, यानी कि ये डिस्काउंट हमें मिला है। तो जो डिस्काउंट हमें मिला है वो इस साइड आएगा और जो डिस्काउंट हमने दिया है वो इस साइड आएगा, ठीक है। तो पहला वाला डिस्काउंट कहाँ पर जाएगा, इस साइड जाएगा। तो हम यहाँ पे लिखते हैं बच्चों टू डिस्काउंट, ये डिस्काउंट अलाउड है, ठीक है, यस। इसका अमाउंट देख लीजिए कितना है, तेईस हज़ार। तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे बच्चों ट्वेंटी थ्री थाउजेंड, ठीक है। और जो अगला वाला डिस्काउंट है वो कहाँ पर जाएगा, यहाँ पर आएगा। क्या लिखेंगे, बाय डिस्काउंट, ये डिस्काउंट रिसीव्ड है, ये अलाउड है, ठीक है ना। तो डेबिट क्रेडिट से समझने की कोशिश किया करो, ठीक है ना। यस, इसका अमाउंट देख लेते हैं कितना है, थर्टी सेवन थाउजेंड। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं बच्चों थर्टी सेवन थाउजेंड, ठीक है। चाहो तो इधर ब्रैकेट में लिख दो कि ये रिसीव्ड वाला है और ये अलाउड वाला है, यहाँ पे लिखो ब्रैकेट के अंदर, चलो इसके बगल में ही लिखते हैं, ठीक। अगला यहाँ पे देखो बच्चों क्या है, मिसलेनियस इनकम, यानी हमें इनकम हुआ, इनकम हुआ तो कहाँ पे जाएगा, क्रेडिट में। तो हम इधर क्या लिखेंगे, बाय मिसलेनियस इनकम, और जो इसका अमाउंट है ना ये हम लोग लिख देते हैं फोर्टीन थाउजेंड। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया बच्चों फोर्टीन थाउजेंड, यस। फिर उसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए क्या है, डेप्रिसिएशन। तो डेप्रिसिएशन कहाँ पर जाएगा, डेबिट में जाएगा ना, क्योंकि डेप्रिसिएशन हमारा क्या है, लॉस है। डेप्रिसिएशन क्या होता है, मैंने आपको बताया था ना कि जो भी हमारे असेट्स होते हैं अगर उसका वैल्यू डिक्रीज हो रहा है तो जितने से वो डिक्रीज होता है ना उसी को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, डेप्रिसिएशन। जैसे कि हमने कोई असेट्स खरीदा था कितने का, एक लाख का, ठीक है, और फिर एक या फिर दो साल बाद जब हम उन, जब हम उसको बेचने के लिए गए बाजार में तो हमें वो कितने का मिल रहा है, ओनली मतलब उसका पैसा मुझे कितना मिलेगा, बस पचास हज़ार, ठीक है। तो यहाँ पे हमें पचास हज़ार का नुकसान हो गया ना, तो ये जो पचास हज़ार का नुकसान हो रहा है उसको हम लोग किस नाम से जानेंगे, तो डेप्रिसिएशन के नाम से जानेंगे, ठीक है। तो डेप्रिसिएशन आएगा यहाँ पर, हम लिखते हैं टू डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन, ठीक है। और जो इसका अमाउंट है ना बच्चों ये कितना है, थर्टी फोर थाउजेंड, तो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं थर्टी फोर थाउजेंड, ठीक है। आगे देख लीजिए बच्चों, अगला यहाँ पे क्या दिया है, कैरेज आउटवर्ड। तो कैरेज आउटवर्ड कहाँ पर जाएगा, तो ये जाएगा इस साइड। कैरेज आउटवर्ड क्या होता है मैं आपको बताती हूँ। देखो जैसे कि यहाँ पे दो नाम होते हैं, एक तो होता है कैरेज इनवर्ड, दूसरा होता है कैरेज आउटवर्ड। तो इनवर्ड क्या होता है, जब हम लोग रॉ मटेरियल मंगाते हैं सामने वाले मतलब दुकान से, ठीक है, तो हमें क्या करना पड़ता है, ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस पे करने पड़ते हैं, ठीक है। तो उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, तो उसको हम लोग कैरेज इनवर्ड के नाम से जानते हैं, ठीक है। और कैरेज आउटवर्ड का मतलब क्या है, जैसे कि हमारा जो गुड्स है ना वो बन करके तैयार हो गया, ठीक है। अब हमें क्या करना है, तो कस्टमर के यहाँ पे हमें उसकी डिलीवरी करनी है। तो जब हम उसको डिलीवर करने के लिए जाएंगे तो हमें किसी ना किसी ट्रांसपोर्ट के माध्यम से लेकर के जाना पड़ेगा, ठीक है। और अगर आप ट्रांसपोर्ट के माध्यम से लेकर के जा रहे हो तो आपको वो ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस भी देने पड़ेंगे, ठीक है। तो इस टाइम पे जो आप ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस पे कर रहे हो ना, इसे हम लोग जानते हैं कैरेज आउटवर्ड के नाम से, ठीक है। कैरेज इनवर्ड मतलब क्या, जब आप सामान मंगा रहे हो तो वहां पे जो आपने चार्ज दिया ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस, वो, वो क्या होता है, वो आपका कैरेज इनवर्ड होता है। और सामान बेचते टाइम पे जो आप क्या कर रहे हो, पैसा दे रहे हो, ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस दे रहे हो, वो किस नाम से जाना जाता है, तो कैरेज आउटवर्ड के नाम से जाना, जाना जाता है, ठीक है। तो देखो बच्चों, कैरेज आउटवर्ड को हम लोग प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में रिकॉर्ड करते हैं, ठीक, क्योंकि जो हमारा फाइनल प्रोडक्ट है ना वो अभी फैक्ट्री से निकल करके बाहर आ चुका है, ठीक है, उसके बाद हम ये पैसा दे रहे हैं, तो ये हमारा डायरेक्ट एक्सपेंसेस में नहीं आएगा, इनडायरेक्ट में ही आएगा, ठीक है। और जब भी कैरेज इनवर्ड की बात होती है ना, तो ये कहाँ पे जाता है, ये जाता है, मतलब ये जाता है आपका ट्रेडिंग अकाउंट में। ऐसा क्यों? क्योंकि देखो ट्रेडिंग अकाउंट में सारे डायरेक्ट एक्सपेंसेस आते हैं, यानी कि फैक्ट्री से रिलेटेड। तो जो हमने रॉ मटेरियल मंगाया है अभी, वो किस लिए यूज होगा, प्रोडक्शन के लिए ही यूज होगा ना, यानी कि ये प्रोडक्शन प्रोसेस से रिलेटेड है, समझ पा रहे हो कि नहीं। इसके लिए कैरेज इनवर्ड जाता है ट्रेडिंग अकाउंट में और carriage outward profit and loss account में, ठीक है, याद रखना, भूलना मत। लिख दिया जाए। चलिए यहाँ पे हम लिखते हैं बच्चों टू कैरेज आउटवर्ड, ठीक, और इसका अमाउंट हम देख लेते हैं। तो अमाउंट दिया गया है साठ हज़ार, ये लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया बच्चों साठ हज़ार, ठीक है, यस। फिर देखो आगे क्या है, गोडाउन एक्सपेंसेस। तो गोडाउन का एक्सपेंसेस ये कहाँ पर जाएगा, तो ये एक्सपेंस है ना, ये जाएगा इस साइड में, ठीक है। तो क्या लिखेंगे बच्चों, टू गोडाउन एक्सपेंसेस, ठीक। और इसका अमाउंट हम देख लेते हैं कितना दिया है, चालीस हज़ार। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया बच्चों चालीस हज़ार, ठीक है, यस। फिर उसके बाद अगला यहाँ पर देख लीजिएगा, देखो एकदम लास्ट में उन्नीस नंबर के बाद नोट करके क्या लिखा हुआ है, ग्रॉस प्रॉफिट, ठीक है। तो ग्रॉस प्रॉफिट को हम लोग कहाँ पर रिकॉर्ड करते हैं, पहले तो आप ये समझिए, आप ऐसे समझो कि ये आपका क्या है बच्चों, ट्रेडिंग अकाउंट है। रुको देखो ये आपका क्या है, ट्रेडिंग अकाउंट है, ये है डेबिट साइड, ये है क्रेडिट साइड, ठीक है। तो जब हमें ग्रॉस प्रॉफिट होता है तो उसको हम किस साइड लिखते हैं, इस साइड लिखते हैं ना, डेबिट साइड में क्या लिखते हैं, to gross profit carry down करके लिखते हैं, बराबर। तो देखो यहाँ पर जो ग्रॉस प्रॉफिट है ना बच्चों, वो कितना दिया है, चालीस हजार चार लाख सात हजार पाँच सौ इतना दिया है, four thousand, four lakh seven thousand five hundred, ठीक है। इस तरीके से ये अमाउंट दिया गया है। तो इसे हम कहाँ पर लिखेंगे, तो मैंने आपको एक बात बताई थी जब भी मैं आपको फॉर्मेट सिखा रही थी, तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि ये जो हमारा ट्रेडिंग अकाउंट होता है ना, यहाँ से जो भी हमें चाहो ग्रॉस प्रॉफिट हो या फिर लॉस हो, इसे हम लोग क्या करते हैं, ट्रांसफर करते हैं कहाँ पर, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर, ठीक है। और ट्रांसफर करते टाइम पे हम लोग क्या करते हैं, क्रॉस करते हैं। जैसे कि ये अभी किस साइड में है, डेबिट साइड में है ना, तो ये जब हम लोग इसको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में लेकर के जाएंगे तो क्रॉस हो जाएगा, यानी कि डेबिट से ये किस में जाएगा, क्रेडिट में जाएगा। यानी कि ये जो है ना ग्रॉस प्रॉफिट, इसे हम कहाँ पे रिकॉर्ड करेंगे, तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के क्रेडिट साइड में, ठीक है। और इसे हम ऊपर रिकॉर्ड करते हैं। तो रुको मैं एक काम करती हूँ, ये जो इंटरेस्ट है ना इसको मैं नीचे लिख देती हूँ और जो ग्रॉस प्रॉफिट है इसको ऊपर लिख देती हूँ। वैसे यहाँ पे भी लिख सकते हो, पर ठीक है रहने दो, ऊपर ही लिखे तो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। वैसे अगर आप भूल गए तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट करके लिख सकते हो, ठीक है। चलो अभी तो हमें, मैं यहाँ पे मिटा सकती थी ना, इसके लिए मैंने मिटा करके लिख रही हूँ, ठीक। यहाँ पे क्या लिखेंगे बच्चों, ग्रॉस प्रॉफिट ब्रॉट डाउन, ठीक है। याद रखना यहाँ पे कैरी डाउन होता है, लेकिन जब आप इसको ट्रांसफर करते हो ना तो ब्रॉट डाउन लिखने का क्या लिखेंगे, by gross profit brought down, और इसका अमाउंट है चार लाख सात हज़ार पाँच सौ। ठीक, यस, हो गया ना। हम्म। बाकी और कुछ है देख लीजिए एक बार, तो और कुछ नहीं है, जितनी भी चीज़ें दी गई थी सभी को हमने उनके जगह पे लिख दिया है, आप लोग देख सकते हो। अब हमारा लास्ट में काम क्या होता है, तो टोटल करना, ठीक है। और टोटल करके हम ये पता लगाएंगे कि यहाँ पर हमको नेट प्रॉफिट हुआ या फिर नेट लॉस हुआ, ठीक है। देखो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से हमें क्या पता चलता है, नेट प्रॉफिट या फिर नेट लॉस, और ट्रेडिंग अकाउंट से हमें क्या पता चलता है, ग्रॉस प्रॉफिट या फिर ग्रॉस लॉस, ठीक है। तो चलो देखते हैं कौन सा वाला साइड ज़्यादा होगा। मेरे ख्याल से रुको मैं एक काम करती हूँ, फटाफट से ना कैल्सी की मदद से कैलकुलेट कर देती हूँ। बाकी आप लोग जब भी अपनी नोटबुक में करना ना बच्चों, तो अच्छे से मतलब अपने हाथ से कीजिएगा, पेन, पेन की मदद से, ठीक है। चलो four zero seven five double zero, सत्रह हज़ार पाँच सौ। देखो इसका टोटल आया, मैं इधर लिखती हूँ चार नौ दो ट्रिपल ज़ीरो, यानी कि four lakh ninety two thousand, ठीक है। अब इस साइड का हम लोग टोटल करके देख लेते हैं, एक बार देख लेते हैं सब अमाउंट प्रॉपरली लिखा है ना। हम्म, twenty two thousand, forty two thousand. देखिएगा बच्चों इसका टोटल कितना आया, जब मैंने इस साइड का टोटल किया तो ये आता है four lakh thirty eight thousand, ठीक है। तो बताइए कौन सा वाला साइड ज़्यादा है, ध्यान से देख करके बताओ कौन सा वाला साइड ज़्यादा है। ये है आपका क्रेडिट वाला, ये है डेबिट वाला, तो क्रेडिट वाला ही ज़्यादा है ना, तो जो ज़्यादा वाला अमाउंट होता है इसे हम क्या करते हैं, दोनों साइड में लिख देते हैं, यानी कि ये वाला अमाउंट हम दोनों साइड में लिखेंगे, ठीक है। तो चलो फिर मैं एक काम करती हूँ, पहले यहाँ पे एक लाइन खींचती हूँ। देखिए बच्चों ये वाला जो अमाउंट है क्रेडिट वाला, इसे हम क्या करेंगे, दोनों साइड में लिख देंगे। तो चलिए फिर लिख देते हैं चार lakh ninety two thousand, four nine two और ये आ गया ट्रिपल ज़ीरो, ठीक है। और फिर इसे हम लोग यहाँ पे भी लिखेंगे फोर नाइन टू और ये आ गया ट्रिपल ज़ीरो, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, तो बैलेंसिंग फिगर निकालना होगा, है ना। चलो फिर माइनस कर देते हैं, तो यहाँ पे देखो ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। बारह में से आठ जाएगा तो कितना आएगा, चार। यहाँ पे कितना बचा, यहाँ बचा आठ, आठ में से तीन गया तो पाँच, और यहाँ पे आ जाएगा ज़ीरो, यानी कि फिफ्टी फोर थाउजेंड आया हमारा बैलेंसिंग फिगर, ठीक है। तो इसे हम किस साइड लिखेंगे बच्चों, इस साइड लिखेंगे ना, क्योंकि अमाउंट किधर कम पड़ रहा है, इधर कम पड़ रहा है, इधर तो ज़्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पे नहीं, हम यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। और बताइए हमें यहाँ पे प्रॉफिट होगा या फिर लॉस होगा, तो देखो क्रेडिट साइड ज़्यादा है, यानी कि इनकम ज़्यादा है और खर्चा कम है, तो जब इनकम ज़्यादा खर्चा कम यानी कि प्रॉफिट होता है, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे पता है आपको, यहाँ पे लिखेंगे to net profit carried down, ठीक है। ये नेट प्रॉफिट यहाँ पे आ जाएगा कैरी डाउन और इसका अमाउंट कितना आएगा? फिफ्टी फोर थाउज़ेंड यहाँ पे हम लिख देते हैं बच्चों फिफ्टी फोर थाउज़ेंड ये है हमारा बैलेंसिंग फिगर ठीक है? यानी बिज़नेस में ये जो संजय मतलब संजय ब्रदर्स बिज़नेस है ना, यहाँ पे प्रॉफिट हुआ। कितने का प्रॉफिट हुआ? तो इतने का फिफ्टी फोर थाउज़ेंड का ओके तो बच्चों आप लोग देख सकते हो, हमने यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू भी कंप्लीट कर लिया, ठीक है? तो क्वेश्चन नंबर वन में हमें बस एक ही अकाउंट बनाना था, कौन सा? ट्रेडिंग अकाउंट और ये सेकंड क्वेश्चन में क्या बनाना था? Only profit and loss account ठीक है? लेकिन आपको पता है जब भी एग्ज़ाम में क्वेश्चंस आएँगे ना तो किस तरीके से आएँगे? आपको क्या करना होगा? मतलब एक ट्रायल बैलेंस दिया रहेगा और उसकी मदद से आपको ट्रेडिंग अकाउंट भी बनाना रहेगा, फिर प्रॉफिट एंड लॉस भी अकाउंट बनाना रहेगा और तीसरा बैलेंस शीट भी बनाना रहेगा, ठीक है? तो पूरा हम लोग ये बड़ा वाला क्वेश्चन कभी सॉल्व करेंगे तो नेक्स्ट लेक्चर से सॉल्व करेंगे, ठीक है? ये जो दोनों क्वेश्चन थे ना, ये आपके प्रैक्टिस के लिए दिए गए थे ताकि आपको प्रैक्टिस हो जाए किसकी? तो ये अकाउंट बनाने की, ठीक है? अभी नेक्स्ट वीडियो से मतलब जो हमारा अगला क्वेश्चन है मतलब क्वेश्चन नंबर थ्री के आगे जितने भी क्वेश्चन हैं, वो सभी बड़े वाले क्वेश्चन हैं जिसमें आपको तीनों ही चीज़ें बनानी पड़ेंगी profit and loss account trading account और बैलेंस शीट ठीक है? तो असली क्वेश्चन की शुरुआत कहाँ से होगी? क्वेश्चन नंबर थ्री से, ठीक है? ये तो बस अभी आपकी प्रैक्टिस चल रही थी। तो चलिए बच्चों, आप लोग पढ़ते रहिए, बाकी कुछ भी डाउट रहता है तो मुझे ज़रूर बताइएगा और ये वीडियो आपको कैसा लगा ये भी आप कमेंट करके बता सकते हैं और Telegram चैनल को अगर आप सभी लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है तो कर लीजिएगा, ठीक है? चलो फिर चलते हैं, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Good bye everyone.